विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, आचार संहिता लग चुकी है और सभी राजनीतिक दल जो है अपनी पार्टी का जनाधार जुटाने में लगे हुए हैं। सभी पार्टियां जो है अपनी पार्टी को मजबूत कर रही हैं और हम इस वक्त हैं बस्ती में और बस्ती के जिलाध्यक्ष MAHENDRA YADAV हमारे साथ हैं और उन्हीं से जानेंगे कि आज जो है आचार संहिता आज से लग चुकी है, चुनाव की तारीखों की घोषणा हो चुकी हो चुकी है, तो सपा का तिलिस्म क्या है, जबकि यहाँ भी पांच विधानसभा है और एक लोकसभा है, तो समाजवादी पार्टी जो है भाजपा का भाजपा की हाथों में है पांचों विधानसभा सीट, तो समाजवादी पार्टी का क्या हश्र होगा 2022 के इस विधानसभा चुनाव में?
पहले तो हम चुनाव आयोग ने आज चुनाव का डेट डिक्लेयर किया है, इसके लिए हम चुनाव आयोग को धन्यवाद देते हैं, बधाई देते हैं कि जिसकी बहुत दिन से प्रतीक्षा थी, जनता इंतज़ार कर रही थी कि चुनाव का डेट कब आए और कब चुनाव हो, जनता इंतज़ार कर रही थी और इस बार हम लोग पाँच की पाँचों सीटें जीतेंगे।
क्या ऐसा तिलिस्म है समाजवादी पार्टी का कि आप बीजेपी के हाथों से खींच लाएंगे, उसके मुंह में से पांचों की पांचों विधानसभा सीट समाजवादी पार्टी की होंगी? कौन सा ऐसा तिलिस्म होने जा रहा है?
जनता इंतज़ार कर रही है, जनता इनकी महंगाई से परेशान है। महंगाई में आप देख लीजिए, कड़ू का तेल कितना महंगा हो गया है, डीजल पेट्रोल कितना महंगा हो गया है, गैस सिलेंडर कितना महंगा हो गया है, बेरोजगार परेशान है, कि, किसान परेशान है, तो ये सब लोग जनता इंतज़ार कर रही है।
बीजेपी तो दावा कर रही है कि हमने विकास किया, बस्ती में मेडिकल कॉलेज दिया और तरह तरह की योजनाएं बस्ती में चल रही है, नमक से लेके और फ्री राशन उस भारतीय जनता पार्टी पहले से ही चला रही है, गरीब बड़े खुशहाल हैं। बीजेपी की अगर माने तो सारे लोग दूध भात खा रहे हैं, समाजवादी पार्टी की कैसे किले को ध्वस्त कर लेगी बीजेपी के?
भारतीय जनता पार्टी की पांच पांच सीटें जो बस्ती की हैं, पांच की पांचों सीटें भारतीय जनता पार्टी की झोली में थी। पाँच साल में पांच काम भारतीय जनता पार्टी नहीं गिना सकती। और जो ये राशन की बात है, ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना है, यह हमेशा पहले भी राशन मिला करता था। पहले पाँच किलो जो है तीस किलो पैंतीस किलो राशन मिलता था, पाँच किलो हो गया। हाँ, इतना सही है कि पहले राशन में मिट्टी का तेल मिलता था, भारतीय जनता पार्टी चुरा ली। पहले राशन में चीनी मिलता था, भारतीय जनता पार्टी चुरा ली। और रही बात कि कैसे हम लोग आएंगे, तो अब जनता इंतज़ार कर रही है, जनता याद कर रही है कि जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, आदरणीय अखिलेश यादव जी छात्रों की अच्छी पढ़ाई के लिए इंजीनियरिंग कॉलेज खोले जा रहे थे, मेडिकल कॉलेज खोले जा रहे थे और उनको लैपटॉप दिया जा रहा था, बेटियों को कन्या विद्या धन दिया जा रहा था।
आज भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया? भारतीय जनता पार्टी ने जो पढ़ने वाले छात्र थे, जो गरीब छात्र थे, सबको लैपटॉप मिल रहा था, लैपटॉप इन्होंने बंद कर दिया। ये ये किया इन्होंने। कन्या विद्याधन जो बेटियों की आगे पढ़ाई के लिए मिलता था, तीस हज़ार रुपया कन्याधन, उस कन्याधन को बंद कर दिया। तो जनता तो इंतजार कर रही है।
बिजली की व्यवस्था में तो सुधार हुआ है। बीजेपी कह रही है कि बिजली बिजली हम 24 घंटे दे रहे हैं और तमाम योजनाएं धरातल पर हैं uttar pradesh सरकार की। और भय अगर कानून व्यवस्था की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी का ये कहना है कि हमने रोज़गार दिया है और कानून व्यवस्था दी है।
पूरे uttar pradesh में भारतीय जनता पार्टी अगर एक यूनिट का भी कहीं प्लांट लगाई हो तो बता दे। भारतीय जनता पार्टी ने एक भी यूनिट की कहीं बिजली उत्पादन की व्यवस्था नहीं की। हाँ, हमारे समाजी समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी ने अपने मैनिफेस्टो में रखा है कि जो है तीन सौ यूनिट तक लोगों को सुविधा दी जाएगी, किसानों को फ्री सिंचाई की व्यवस्था दी जाएगी। और रही कानून व्यवस्था की बात, तो आप पत्रकार साथी हैं, आपके ही माध्यम से जनता जनार्दन को पता चला कि पच्चीस हज़ार का इनामी इस सरकार में क्रिकेट खेल रहा है। ये कानून व्यवस्था है। बहन बेटियां रोड पे सुरक्षित नहीं है। हाथरस का कांड देखा ही आपने, आपने बस्ती का, ये गोरखपुर का माननीय मुख्यमंत्री जी के जो उनका गृह जनपद है, वहाँ किस तरीके से व्यापारी की हत्या हो गई। जब जब मुख्यमंत्री जी आते हैं तो लगता है कि वो प्लान करके आते हैं, जब उत्तर गोरखपुर में आते हैं तो किसी न किसी व्यापारी की हत्या हो जाती है। ये कानून व्यवस्था है।
रोजगारों के लिए आपकी सरकार अगर बनती है, समाजवादी पार्टी की अगर सरकार जनता चुनती है, तो क्या ऐसी चीज़ है युवाओं के लिए क्या फोकस किया किया जाएगा?
नौजवानों के लिए जैसे समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो बेरोजगारी भत्ता दिया जा रहा था, वैकेंसियाँ निकाली जा रही थी, भर्तियाँ हो रही थी, तमाम वैकेंसी निकली थी, तमाम भर्तियाँ हुई थी। इस सरकार में क्या हुआ कि छात्र नौजवान तैयारी तो करते हैं, लेकिन जिस दिन परीक्षा देने जाते हैं उसी दिन पेपर लीक हो जाता है। हमारी सरकार आएगी, इनकी परीक्षा भी कराएंगे, इनकी वैकेंसियाँ भी निकालेंगे, नौकरियाँ भी देंगे और रोजगार के लिए जो है और नए नए आयाम से नए नए जो है चाहे फैक्ट्री लगाना पड़े, चाहे उद्योग धंधे लगाने पड़े, और जितनी भी वैकेंसियाँ खाली हैं सारी वैकेंसियों को भर करके नौजवानों को रोजगार देने का काम करेंगे।
बीजेपी तो मुख्यमंत्री जी तो ये भी आरोप लगाते हैं कि जो है जब आप लोग वैकेंसी निकालते हैं, समाजवादी पार्टी की सरकार में जो भी वैकेंसियाँ निकली हैं तो चाचा भतीजे जो है उस पर लूट करने आ जाते थे।
पूरे uttar pradesh में जितनी भी वैकेंसियाँ निकली हैं, एक भी वैकेंसी पे कहीं कोई उंगली नहीं रख सकता। uttar pradesh के नौजवानों को, uttar pradesh के जो पढ़ने लिखने वाले लड़के थे, सब अपनी योग्यता के अनुसार सारे लोग नौकरी पाए थे। हाँ, ये सही है कि uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने नौजवानों की खिल्ली उड़ाई। हमारे uttar pradesh के नौजवानों को यही है, योगी आदित्यनाथ जी जो कह रहे थे कि हमारे पास योग्य नौजवान नहीं है, योग्य छात्र नहीं है, योग्य लोग नहीं है जिनको नौकरियां मिले। क्या आपको लगता है कि uttar pradesh में सारे के सारे पढ़े लिखे नौजवान अयोग्य हैं?
क्या मानते हैं अगर योग्य नहीं है, अगर योगी जी के निगाह में अगर यहाँ नौजवान योग्य नहीं है तो उसका कारण क्या मानते हैं?
नौजवान इंतजार कर रहा है। नौजवान पाँच साल लखनऊ में जितनी लाठियां चली हैं, इतनी लाठी किसी भी सरकार में नहीं चली है। नौजवान रोज मा-, रोजगार मांगने जाता था, नौजवान अपने हक की बात करने जाता था, तो योगी आदित्यनाथ जी नौजवानों पे लाठी बरसाने का काम किए हैं। नौजवान बहुत बेसब्री के साथ इंतजार कर रहा था। आज सबसे ज़्यादा नौजवान खुश है जब से चुनाव का डेट आया है। नौजवान को पता है कि आने वाले 10 मार्च को आदरणीय अखिलेश यादव जी आ रहे हैं। नौजवानों की खुशहाली के लिए, नौजवानों की तरक्की के लिए उनकी पढ़ाई की अच्छी व्यवस्था की जाएगी, उनकी नौकरी की व्यवस्था की जाएगी, उनके रोजगार की व्यवस्था की जाएगी।
ये हमारे साथ थे समाजवादी पार्टी के बस्ती के जिला अध्यक्ष MAHENDRA YADAV जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सभी वर्गों को छलने का काम किया है और जनता का भरोसा जो है बीजेपी से उठ चुका है। लिहाजा इसके जो है अग, अगले विधानसभा चुनाव में बस्ती की पांचों विधानसभा सीटों पर समाजवादी पार्टी का कब्जा होने वाला है और अखिलेश यादव की सरकार बनने जा रही है। कैमरा पर्सन मोहम्मद कैमरा पर्सन मान यादव के साथ Hemant Singh, News World India, Basti.